जब कोविड रहता है तो कुछ कंसेशन आउर भी देना चाहिए, यह फ़ीज बात है, यह बहुत बुरा है, मतलब 14 करोड लोगों का वोट इनको नहीं मिल सकता है, यह चोटी बात नहीं है, बुजर लोगों ले एक यह कंसेशन देना चाहिए, उसका जो भी सुविदा है, व कोई नहीं है दुनिया में नमस्कार आप देख रहे हैं सवगन टीवी और मैं हूँ आपके साथ रादिका शर्मा बात की जाए तो आज हमारे साथ सुप्रीम कोट के वकील हैं बाला कृष्णन जी कुछ परिशानिया लेकर आया कहते हैं रिजर्वेशन जो है बुजर्गों क इलिए जो कोविट के पहले उनका रिसेर्वेशन था जो मेंद से हैं उनको तो उनको तो ऊंपर्स अपरेशन मिलते थे ट्रावलिंग मतलब 14 करोड लोग बुजर्ग लोग है उसको तो जो कंसेशन दिया है वो वाबस लेना ठीक नहीं है मोधी ऐसे अड्मिनिस्रेट इस गूरी डूइंग लॉट अफ गुड तिंस बट यह जो किया है चोटी बात है बहुत बुरा है मतलब 14 करोड लोगों का वोट इनको नहीं मिल सकता है यह चोटी बात नहीं है मैं सुपरिंग कोड का वकील हूँ मैं एक गिटार इस तरह के जो केस हैं पहले लड़े हैं आरक्षन के आप बात करें बुजर्गों के क्या आपने इस तरह के केस लिए बुजर्गों के लिए प कि इसा पॉलिजी ऑफ दे गवर्णमेंट वी केनाट इंटरफियर ऐसा बोलके तो डिस्मिस कर दिया डिस्मिस कर दिया क्या लगता है कहीना कहीं सरकार को नुकसान होने वाला है जो दोजार चुनाब आ रहे हैं उसमें हाँ क्यों मैं इसको बुजर्गों को लिए कंसेशन देना चाहिए उसका जो भी सुविता है वो छीन लेना ठीक नहीं है और मेरा चानल है YouTube मैं गिटार बाबा तमश गया है ठीक है, I am having three personalities, one is that I am a Supreme Court lawyer, the other one is I am a yoga teacher, the third one is I am a guitarist singer, and I am the only person in the world, जो जो बगवत गीतार के साथ गाता है, कोई नहीं है, दुनिया में, बगवत गीतार के साथ गाता है, कोई नहीं है, दुनिया में, this is also another message. गया लगता है, जो यह बुजरुकों की लड़ाई आपने लड़नी शुरू की, कहीना कहीन शुरू होते ही, खत्म हो गई, कोई लाब नहीं मिला, कोई फाइदा नहीं हुआ आपको, क्या लगता है, क्या कहना चाहता हूँ, कि सरकार तो बहुत बढ़िया-बढ़िया काम कर लेकिन दोबारा उसको रिसक्तोर करना चाहिए तब ही तो यह लोग बुझर लोग मतलब क्या है एक फूट तो विद ₹ जो शम्शान में है वह कभी भी जा सकता है तो उनको तो कम से कम तो खुशी करें और रच भी ओट भी मिले वोट भी इंको भी जोपी को मिल जाएगा अभी ज़ुदा करोड लोग यह सरकार से नाराज है नाराज है और कहीं ना कहीं चोदा कोरड जो वोट है उसका नुकसान नुकसान भी है सरकार के लिए, it's a big message that I am giving to the government that the concessions that has been given already should be restored to the old people, old people means senior citizens. अगर देखा जाये तो बुजरुगों के लिए और भी बहुत सुविदा है, पैंशन भी है, बृद्धा जो भी दे रहा है, वो तो मिलते ही रहता है, लेकिन जो इनको दिया है, वो क्यों चीन रहा है, that is a wrong thing, which the सरकार is doing. बुजरुग जो है, बृद्धा आश्रम में भी रहते हैं, माबाप से भी अलग, मतब बच्चों से अलग रहते हैं, उनका तो बहुत प्रोब्लम है, तो उनको जो जो कंसेशन मिला था, वो उसको क्यों रुका है, रोका है, यह तो गलत बात है, तो वो ही बूलने की जाते हैं, तो जिससरा से हमने बात करने की कोशिश की, हमने जानने की कोशिश की कि क्या कुछ कहानी है, क्या कुछ कहना चाहते हैं, क्या कुछ जो दर्द हैं वो लेकर बैठे हैं अपनी जिंदगी में, क्या लगता है जो बुजरुगों को कंसेशन दिया गया था, वो बापिस लिना, क आपकी क्या राय अपनी राय है मरसा ज़रूर साजा करें इनी सब खबरों के लिए जुड़े रहे हैं हमरसा देखते रहे हैं सोगंड टीवी कैमरा में सुभित के साथ राधिकर शब्रूर आप देख रहे हैं सोगंद टीवी सोगंद वतन की